मंगल मैथ स्टूडेंट, आज हम राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद जो नामक हमारा पाठ है, उसकी जो तीसरी चौपाइयाँ हैं, उनका अध्ययन करेंगे। बिहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनि सुहु महाभट मानी। पुनि पुनि मोहि देखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू। इहाँ कुंभड़ बतिया को नाही, जे तरजनी देखी मरि जाही। देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। भृगुसुत समुझि जनेऊ बिलोकी, जो कछु कहु सहोरिस रोकी। सुर महिसुर हरिजन अरु गाई, हमरे कुल इन्ह पर न सुराई। बधे पापु अपकीरति हारे, मारत हूँ पा परिय तुम्हारे। कोटि कुलिस सम बचनु तुम्हारा, व्यर्थ धरहूँ धनु बाण कुठारा। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। जो बिलोकी अनुचित कहु क्षमऊ महामुनि धीर। सुनी सरोस भृगु वंश मनि बोले गिरा गंभीर। इन चौपाइयों में परशुराम की आत्म प्रशंसा सुनकर लक्ष्मण हंसते हुए मृदुमनी मीठी वाणी में बोले, अहो मुनीसु महाभट मानी, हे मुनिवर, आप स्वयं को महायोद्धा मानकर हम्म, पुनि पुनि मोहि दिखाओ कुठारू, आप बार बार मुझे कुठार दिखा रहे हो, चहत उड़ावन फूंकी पारू, आप तो फूंक से यानी कि फूंक मारकर पहाड़ को उड़ा देना चाहते हैं। ये लक्ष्मण उन पर व्यंग कर रहे हैं। यहाँ कुंभण बतिया को नाही, जे तर्जनी देखी मर जाही। लक्ष्मण जी कहते हैं कि हम काशी फल जैसे छोटे से फल नहीं हैं, अर्थात हम इतने निर्बल नहीं हैं जो आपकी तर्जनी उंगली देखकर ही मुरझा जाएंगे या डर जाएंगे। आगे देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि मैंने तो कुठार धनुष बाण, कुठार धनुष बाण धारण किए वीर वेश को देखकर ही अभिमान पूर्वक कुछ कहा है। आगे भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोकू बिलोकी, जो कछु कहू सहोरी रोकी। आगे लक्ष्मण जी कहते हैं कि आपके गले में जनेऊ देखकर और भृगुपुत्र, है ना, गले में जनेऊ देखकर और भृगुपुत्र परशुराम जानकर ही अपने क्रोध को रोक आपके वचनों को सहन कर रहा हूं। सुर महिसुर हरिजन और गाई। आगे लक्ष्मण कहते हैं क्योंकि हमारे वंश की मर्यादा है कि देवताओं, सुर यानी कि देवताओं और ब्राह्मणों और हरिभक्तों तथा गाय पर वीरता नहीं दिखाई जाती। हमरे कुल इन पर न सुराई, अर्थात हमरे कुल को ये शोभा नहीं देता, क्योंकि बधे पापू अपकीर्ति हारे, इनका अगर हम वध कर दें तो हमें पाप लगता है, इनके मारने से हमें पाप लगता है, बध माने मारना, इन्हें मारने से पाप लगता है, ठीक है। और अगर इनसे हार जाएं तो हमें अपयश मिलता है। आगे मारा तो हूं पाप परे तुम्हारे, अतः यदि आप हमें मारे भी तो आपके पैरों में गिरना उचित है। क्यों? क्योंकि लक्ष्मण जी उम्र में बहुत छोटे हैं, परशुराम जी बड़े हैं, इसलिए वह कह रहे हैं कि आप अगर हमें मारेंगे भी तो हम आपके पैरों में गिरना ही उचित मानेंगे। कोटि कुलिस बचन, कोटि कुलिसम बचनु तुम्हारा। आगे लक्ष्मण जी कहते हैं व्यर्थ धरु धनु बाण कुठारा, आप तो व्यर्थ में ही धनुष बाण और कुठार धारण किए हो। क्यों? क्योंकि आपके वचन ही करोड़ों वज्रों के समान कड़वे हैं, कठोर हैं। जो बिलोकी अनुचित कहेऊ क्षमु महामुनि धीर। आगे लक्ष्मण जी कहते हैं कि धनुष बाण और कुठार को धारण किए हुए वीर वेश को देखकर, धनुष बाण और कुठार को धारण किए हुए वीर वेश को देख, देखकर मैंने कुछ अनुचित कह दिया हो तो, मैंने कुछ अनुचित कह दिया हो तो मुझे क्षमा करें। मुझे क्षमु मने महामुनि, क्षमु मने क्षमा, मुझे क्षमा करे महामुनि धीर, हे धैर्यवान महामुनि। आगे सुनी सरोस भृगु सम मणि बोले गिरा गंभीर। यह सुनकर भृगुवंश के मणि अर्थात परशुराम क्रोध करते हुए गंभीर वाणी में बोले। धन्यवाद।
इन चौपाइयों की पीडीएफ बनाकर भावार्थ सहित मैं आपको भेज दूँगा। आप इन चौपाइयों को भावार्थ सहित अपनी नोटबुक में साफ साफ तथा स्वच्छता से लिख लेंगे। प्रयास करेंगे कि आप भी मेरी तरह अगर गा सकते हैं गायन रूप में, क्योंकि चौपाइयाँ हैं, बहुत अच्छा लगता है। बहुत बहुत धन्यवाद।